क्या आपको पता है State bank of india में जो करंट interest rate हमें मिल रही है Fixed Deposit पर, उस interest rate को अगर compounding इफेक्टिव यील्ड यानी कि कंपाउंडिंग इंटरेस्ट को अगर हम कैलकुलेट कर ले तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें मिल रही है उससे कहीं ज़्यादा interest amount हमें मिलती है अपने Fixed Deposit अकाउंट के अगेंस्ट में, जब भी हमारी Fixed Deposit अकाउंट मैच्योरिटी होती है। आज की video में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी बात जिसके बारे में मुझे लगता है बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। Fixed Deposit में जो भी इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है उस इंटरेस्ट को कैलकुलेट किया जाता है एवरी क्वार्टर, मतलब एवरी तीन महीने में। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम एक Fixed Deposit अकाउंट खोलते हैं एक सालों के लिए, तो एक सालों में जो interest amount होती है वो चार बार हमारे जो Fixed Deposit अकाउंट है उस पर क्रेडिट हो जाती है और उसके बाद एक सालों बाद जब मैच्योरिटी होती है तो उन चार महीने में, मतलब वो चार टाइम जो भी interest rate हमारे जो Fixed Deposit अकाउंट में क्रेडिट होते रहते हैं उसको कैलकुलेट करके finally maturity amount को क्रेडिट कर दिया जाता है, यानी कि हमें दे दिया जाता है। अब एक सरल शब्दों में मैं आपको समझाने वाला हूँ। पकड़ लीजिए मैंने एक Fixed Deposit खोला सौ रुपये की और वहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे मिल रही है से टेन परसेंट, तो मेरी एक सालों में कितनी रेट ऑफ इंटरेस्ट होनी चाहिए टेन परसेंट के हिसाब से? सौ रुपये में मुझे मिलनी चाहिए दस रुपये। लेकिन जब मेरी Fixed Deposit मैच्योर होगी तो मुझे मिलेगा कितना, दस रुपये से ज़्यादा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो भी interest rate है वो एवरी क्वार्टर हमारी जो Fixed Deposit है उस पर क्रेडिट हो जाती है। से अब मैंने सौ रुपये की एक Fixed Deposit खोली, पकड़ लीजिए मेरी तीन महीने के बाद Fixed Deposit में पैसे क्रेडिट हो गए तीन रुपये, तो, तो तीन महीने बाद जो एक तीन रुपये क्रेडिट हो गए हैं तो एक सौ तीन रुपये हो गए ना, तो उसके जो सेकेंड क्वार्टर होगा, मतलब जो नेक्स्ट तीन महीने हो गए उस पर मुझे एक सौ तीन रुपये के ऊपर ही interest rate मिलेगा। तो इसे हम कहते हैं compounding interest। आज के video में मैं आपको एक सिंपल chart के through दिखाने वाला हूँ। अभी जो करंट July के महीने में State bank of india में हमें interest rate मिल रही है Fixed Deposit पर, उस पर अगर हम compounding interest को कैलकुलेट कर ले तो हमारी जो Fixed Deposit अकाउंट है उस पर हमें 7.09% तक interest rate मिल जाती है अगर हम एक जनरल सिटीजन हैं, और अगर हम एक सीनियर सिटीजन हैं तो हमें 8.50% तक interest rate मिल जाती है हमारे Fixed Deposit अकाउंट में State bank of india के। और ये July की जो करंट interest rate है उस पर मिल जाती है। आज की video में मैं आपको सिंपल यही दिखाने वाला हूँ, सिंपल क्योंकि जिससे आपको समझने में आसानी हो क्यों ऐसा होता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की video को फटाफट शुरू करते हैं।
ये है वो चार्ट जिसके थ्रू मैं आपको दिखाऊंगा जुलाई के महीने में करंट interest rate के हिसाब से जनरल सिटीजन को कितनी interest rate मिल रही है, compounding interest rate मिल रही है अपने Fixed Deposit पर। tenure जो यहाँ पर दिया हुआ है 7 दिन से 45 दिन की जो FD रेट है करंट July के महीने में 2.90%, जो इंटरेस्ट है मैंने जैसे आपको पहले ही बताया compounding क्वार्टरली किया जाता है, लेकिन एक्रूड interest rate यहाँ पर हो जाएगी 2.90%। मतलब क्योंकि ये क्वार्टर 45 डेज में एक क्वार्टर कंप्लीट नहीं होता है तो interest rate में यहाँ पर कोई भी बदलाव नहीं किए जाएंगे और मैच्योरिटी अमाउंट हो जाती है 1 लाख पर एक लाख तीन सौ छप्पन सत्तावन रुपये। अब चलिए 46 डेज से 179 डेज तक देख लेते हैं। 3.90% रेट ऑफ इंटरेस्ट है, क्वार्टरली compounding interest को कैलकुलेट किया जाता है। यहाँ पर देखिए जो एक्रूड interest rate है वो हो जाएगी 3.95%। मतलब हमें interest rate तो 3.90% मिली है, लेकिन जो इंटरेस्ट मिलेगी हमें 3.95% एक्रूड, तो मैच्योरिटी अमाउंट हो जाती है one lakh one thousand nine hundred thirty five rupees, क्योंकि एक क्वार्टर इस पर क्रॉस हो जाता है। 180 डेज टू 210 डेज 4.40% रेट ऑफ इंटरेस्ट है करेंटली July के महीने में, और एक्रूड interest rate यहाँ पर हो जाती है 4.48% और जो मैच्योरिटी अमाउंट हो जाती है 1 लाख पर वो हो जाती है one lakh two thousand five hundred eighty two rupees. 211 days to less than 1 year, मतलब एक साल से नीचे अगर हम खोलते हैं Fixed Deposit तो करंट interest rate July के महीने में State bank of India मिल रही है 4.40% और यहाँ पर एक्रूड हो जाती है interest rate 4.51%। जैसे जैसे आप देख रहे हैं tenure बढ़ता जा रहा है, एक्रूड इंटरेस्ट यील्ड भी बढ़ता जा रहा है और यहाँ पर मैच्योरिटी अमाउंट 1 लाख पर हो जाती है one lakh four thousand four hundred forty five rupees. अब पॉपुलर जो भी tenure है उसके ऊपर चल जाते हैं एक साल से 2 साल से के नीचे तक 5.10% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रही है और यहाँ पर जो एक्रूड इंटरेस्ट है वो देखिए 5.39% है। इसका मतलब ये हुआ interest rate तो हमें 5.10% State Bank of India दे रही है, लेकिन जो interest amount है वो 5.39% के हिसाब से कैलकुलेट होकर हमारे अकाउंट में घुसेगी। तो मैच्योरिटी अमाउंट हो जाती है one lakh ten thousand six hundred thirty three rupees. अब चलिए 2 साल से 3 साल के अंदर ले लेते हैं। यहाँ पर जो मैंने जो मैच्योरिटी अमाउंट है ना वो मैक्सिमम लिया हुआ है, मतलब एक साल से 2 साल के नीचे तक, मतलब एक साल से 2 साल के नीचे तक एक दिन पहले तक के लिया हुआ है, तो 5.10% है और यहाँ पर जो मैक्सिमम एक्रूड इंटरेस्ट है वो, वो हो जाएगी 5.5% और यहाँ पर जो मैच्योरिटी अमाउंट होगी 1 लाख पर वो होगी one lakh sixteen thousand three hundred eighty four rupees. अब 3 साल से 5 साल की इंटरेस्ट को ले लेते हैं, जो भी tenure है Fixed Deposit की, यहाँ पर जो interest rate है SBI की वो है 5.30% और यहाँ पर जो एक्रूड यील्ड है वो होगी 6.1910%। मतलब 5 साल से सिर्फ ठीक एक दिन पहले तक हमें अगर हम Fixed Deposit खोलते हैं तो परसेंट के हिसाब से पैसे हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे और मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगी one lakh thirty thousand seventy five rupees. और 5 साल से 10 साल, मतलब जो मैक्सिमम tenure है 10 साल की, अगर हम एक Fixed Deposit खोलते हैं तो 10 साल पर हमें interest rate मिल रही है 5.40% और एक्रूड यहाँ पर आप देख सकते हैं 7.09% हो जाती है, मतलब one lakh seventy thousand nine hundred eighty two rupees मिलेगी हमें अपने Fixed Deposit पर अगर हम एक Fixed Deposit को 10 साल, ठीक 10 साल में tenure को क्लोज कर देते हैं। 5.40% interest rate है, लेकिन क्वार्टरली इसे कंपाउंड करते करते जो इंटरेस्ट जो एक्यूमुलेट हो जाएगी हमारी interest amount वो होगी 7.09% के इंटरेस्ट के हिसाब से। यह है जनरल सिटीजन की। अब चलिए बातें कर लेते हैं सीनियर सिटीजन की। सीनियर सिटीजन की भी एक ही है, seven to forty five days three point four zero percent है। यहाँ पर कुछ भी चेंजेस नहीं है 3.40% क्योंकि क्वार्टर ख़त्म ही नहीं हुआ है। One lakh four thousand वो four hundred nineteen rupees maturity amount हो जाती है 1 लाख की Fixed Deposit पर। Forty six days to one hundred seventy nine days four point four zero percent है रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो एक्रूड होकर हो जाती है 4.46%, इमेच्योरिटी अमाउंट हो जाती है one lakh two thousand one hundred eighty five rupees. One hundred eighty days to two hundred ten days four point nine zero percent quarterly यहाँ पर भी compounding interest है और एक्रूड इंटरेस्ट यहाँ पर हो जाती है 5% और यहाँ पर जो मैच्योरिटी अमाउंट होती है वो होती है one lakh two thousand eight hundred seventy eight rupees. Two hundred eleven days to less than 1 year, ठीक एक साल से नीचे तक अगर हम खोलते हैं एक दिन पहले तक तो 4.90% है करंट interest rate, लेकिन एक्रूड होकर इंटरेस्ट हो जाती है 5.04% और यहाँ पर जो मैच्योरिटी अमाउंट होगी वो होगी one lakh four thousand nine hundred fifty nine rupees. और एक साल से 2 साल के नीचे तक 5.60% interest rate है और एक्रूड इंटरेस्ट हो जाएगी 5.95% और मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगी one lakh eleven thousand seven hundred twenty six rupees. 2 साल से 3 साल के नीचे तक है तो 5.60% interest rate है करेंटली, लेकिन हमें मिलेगी कितनी एक्रूड 6.13% और मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगी one lakh eighteen thousand one hundred sixteen rupees. और जो 3 साल से 5 साल के नीचे तक है 5.80% करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है सीनियर सिटीजन के लिए SBI के Fixed Deposit की रेट, तो एक्रूड इंटरेस्ट हो जाती है 6.76% और जो मैच्योरिटी अमाउंट होगी वो होगी one lakh thirty three thousand three hundred eighteen rupees. और दस साल, 5 साल से 10 साल के नीचे तक अगर खोलते हैं तो 6.20% है करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, लेकिन ठीक 10 सालों बाद अगर एक सीनियर सिटीजन अपने Fixed Deposit की मैच्योरिटी लेता है तो उनको एक्रूड इंटरेस्ट मिलती है 8.50% और जो मैच्योरिटी अमाउंट है 1 लाख की वो हो जाती है one lakh eighty five thousand ग्यारह रुपये। तो इस तरह से मैंने आपको बताया, इसीलिए बताया क्योंकि 8.50% तक हमें interest rate मिलती है FD पे SBI के Fixed Deposit पर अगर हम एक सीनियर सिटीजन है और अपने Fixed Deposit को 10 सालों तक खोल के रखते हैं। यहाँ पर एक कंडीशन और रखा गया है, एक special SBI we care deposit को रखा गया है जिस पर कि अगर हम 5 साल से 10 साल के ऊपर Fixed Deposit को खोलते हैं तो हमें और एक स्पेशल interest rate भी मिल जाती है अपने Fixed Deposit के अकाउंट में। और ये जो लिमिटेड टाइम के लिए रखा गया है 30 सितंबर 2020 तक।
तो इस तरह से इस chart के through मैंने आपको दिखाया, अगर हम एक Fixed Deposit अकाउंट को खोलते हैं State bank of India में जाकर और उस Fixed Deposit अकाउंट को हम जितने लंबे tenure के लिए चलाएंगे उतनी ज़्यादा हमारी जो इंटरेस्ट है वो एक्यूमुलेट होती रहेगी, compounding होती रहेगी। और finally अगर हम एक Fixed Deposit को मैक्सिमम tenure तक चलाते हैं तो जनरल सिटीजन के लिए तो 7.09% तक हम इंटरेस्ट को एक्यूमुलेट कर सकते हैं और सीनियर सिटीजन के लिए हम 8.50% तक इंटरेस्ट को एक्यूमुलेट कर सकते हैं, क्योंकि जो Fixed Deposit अकाउंट होती है उन पर जो इंटरेस्ट एक्यूमुलेट होती है वो एवरी क्वार्टरली एक्यूमुलेट कर दी जाती है। तो इसीलिए मैंने इस video में आपको पहले ही बताया था कि State bank of India में currently 5% 6% rate of interest के हिसाब से भी अगर हम एक Fixed Deposit खोलते हैं तो finally जो accumulated interest हो जाती है वो कहीं ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि जो एक्यूमुलेशन है वो लंबे tenure में लंबी ही होती है, ज़्यादा ही होती है। Asha है इस video से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा और एक नया इन्फॉर्मेशन आज आपको मिला होगा। मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज पता चल गया है कि compounding interest rate आखिर होती क्या है और किस तरह से जो Fixed Deposit होती है हमारी वो compounding interest rate को कंपाउंड करके हमें अपनी जो maturity amount है उस पर इंटरेस्ट प्रोवाइड करती है। अगर इस video से आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले video में, तब तक के लिए good bye and take care.